बोधगया बक्रोर छेत्र में बोधगया वाटर पार्क में भोचपुरी फिल्म की शूटिंग की गई आपको बताते चलें फिल्म के निर्देशक वा निर्माता, शिफ संकर सिंग संजे कुमार यादफ के द्वारा यह फिल्म निर्मित की जा रही है इस फिल्म में अबिनेतर का रोल विजे राज यादव व अबिनेतरी निदी जहां है और इनकलाकारों के साथ मुख्य भूमिका में नजर आएंगे इस फिल्म की कहानी पारिवारिक पर आधारित है इसमें यह दर्शाय गया है कि आज किस तरह से समाज में बुराइया फैल रही है और समाज को लोग खोखला कर रही है इस पर आधारित यह फिल्म है फिल्म में विनीत विचाल विलन का रोल अदा कर रही है और राम बाबु गुपता उफ महाकाल गुरू नाग राज का रोल अदा कर रही है यह कहानी समाज की बुराइयों पर आधारित है जिसके शूटिंग आज बोध गया के बक्रोर गाउं के बोध गया बाटर पार्क में की गई गया से अशुक शर्मा की रिपोर्ट मताइंगे कि इनके वाटर पारक में क्या क्वासियत है और क्या फीनी धर्द किया गया और समझत, देस्वासियों को हुली पर आने वाल किया समर्दे देना चाहते हैं। सबसे पहले अप ये में बता है कि आपके वाटर-पार्क में क्या खासियत है। рыख वाटर-पार्क में बहुत अच्छा खासियत है जो कि पूरे बिहार जार जो भी सिल जाते हैं वाटर पर्क उसमें आदमी को भाड़ा किराय लभी रखता था बहुँ ज्यादा उसमें जाने में सिर्क पाश्याद पर खर्चाप पड़ता था जो कि हम लोग यहां जेतना जीप सबसे बड़ा पूल जो कि यहां की जो ही वाटर पर्क संजय से थे या तो जो भी बनाये हैं उनलों के पास वह कैपी सीटी भी नहीं दूसी बात है क्या कि यहां और बेपूल ही बनाए जो बहुत अच्छा इतना सुन्दर धंका कि मत कहिए कोई भी आदमी चोटा परिवार भी कम से कम पैसा में इंज्वाई ले करके चा सकते हैं इसके बाग में डायक्टर में हमारे बहुस हैं संधी बाव बोलेंगे में हैड़ाव डिपार्टमेंट रही हैं सर आपके वाटर पर्क के अंडर में रिस्टूडिन्ट के भी शुद्धा प्लद है रिस्टूडिन्ट है मेरे पास अडिवेंट्र भी है जो कि और से अडिवेंचर शुद्धा नहीं है ऐडल बोर्ट है एडवेंचर ड्रेगन ढूला है ड्रेगन ट्रेंग जम्पिंग बहुत सारा चीज है जो कि अलग है हमारे बाटर पार्क में हार जार खंड से सबसे बड़ा पूल मेरे पास है यानि कि यहाँ होटल के भी शुबधा पूलद है होटल का भी शुबधा अपलब्द है दूसरा है कि हम लोग का सबसे बड़ा पूल है उसमें ट्रेनिंग फूल है हम लोग स्विंग का ट्रेनिंग भी दे सकते हैं इतना बड़ा फूल मेरे पास है जो कि किसी के पास बाटर पार्क में अबलेबल नहीं है ते राकी वाला भी मलोग जो हुआ और आने वाले होली पर आप बाटर पार्क की योड़ से क्या 200 पर परती आदमी हम लोग का राहे सब को हुली मुवारक नमस्कार आप मेरे साथ देख रहे हैं आज लेट स्यांगे पर बुलेट स्यांगे के बिलेन जो मुख रॉल अदा कर रहे हैं बिनित विशाल जी आज मैं उनसे खास बरतालाब करूंगा बरतालाब के दोरान वो क्या कहते हैं आगे चर्चा में सुने सबसे पहले जी आप को इस फिल्म में काम करने कमों कर किस प्रकार मिला है यह फिल्म है देर स्टॉन को इन्होंने देखा और उस तरह के परसनलिटी इनको चाहिए थी अपने फिल्म के लिए वाजर रिच क्यारक्टर तो वोट फिल्म देखने के बाद हमारे डर्क्टर सूरजगी में मुझे सेलेक्ट किया, मुझे फ्रोन किया और कहानी सुनाई मुझे पसंदाई तो फिर रम ने भी हां कर दिया इस फिल्म में किस तरह का यह फिल्म है और यह लोगों को क्या संदेख देगी किस फिल्म में क्या सिख मिलेगी लोगों सुनाज का हम कहते हैं कि जो फिल्म होता है वो समाज का हैं समाज से हीं कहनिया उठाते हैं तो यहां इस फिल्म में इसी कहनिया है जो समाज की कि अगर यह फिल्म बजार में आती है तो यह फिल्म परवारिक होगी या और भोजपोरी फिल्म से हट करके होगी यह तो सभी कहते हैं कि हमारी फिल्म सबसे अलग है अलग है है अच्छी वाथ है यह है कि यह फिल्म बाजार में आएगी तो आप अपने परिवार के साथ देख सकते हैं तो इस प्ल्म में मुख्तक स्थ लोगों के बीच में संदेज का इस तरह का क्लिचर को बदला जा सके हैं तो शुरजगी जी ने एक प्रयास किया है कि इसमें हम भोचपुरी में सिर्फ धोति कुर्ता या वही लोटा जोपरी पुरी हमारा शिर्फ भोचपुरी वही तक सीमीत नहीं है उससे भी आगे की चीज़े सिर्फ लांग्वेस हमारा भोचपुरी है रहन सहन आज कल हाद प्रजान किया है कारेक्टर को सोचा है और वहीं परवेश दिखाया है जो सब को काफी पसंद आएगा सब्सक्राइब अपने परचे जी मैं हूँ वनीद विशाल और आपने मुझे दबं सरकार फिल्म में में विलन के रूप में देखा हुगा जिस करेक्टर का नामता शक्ति और जिससे मेरी पहचान बनी है इसलिए बताना बहुत जरूरी है और मैं उम्मीद करता हूं कि इस फ बात करने के लिए और किमति समय अपना देने के लिए मैं राजेश्क में मिश्रा आपके बख्रावर इस्थित बोधिया बाटर पार्क में लेट्स जाएंगे पर बुलेट्स जाएंगे का फिल्म का सुटिंग का आपने आज यहां पर मुकतितिक रूप में दौर किया और लिए उसको दूर करने के लिए और समाज के लोग को जागरूप करने के लिए उसी पर अधारित यह फिलिम है आज कल क्या है कि लोग समाज में एक जब जो पैसे कमा लेते हैं तो लोग समझ नहीं पाते हैं और जो गरीब कपके को लोग हैं उनको लोग दबाना चाहते हैं और उनकी जो इक्षा सकती है उसको लोग दबा करके उसी पर अपना राजनित्चम काना चाहते हैं तो इसी सब को हम लोग जो निम्न बर्ग के लोग है उनको जागरूप करने के लिए अपने हक को समझने के लिए उस समाज में जो बीक्रितिया है उसको खतम करने के लिए उसी प्रधारित समाज को जागुत करने के लिए, फिलिम के माध्यम से हम लोग ये जनता को दिखाना चाहते हैं इस फिलिम का नाम, लेट से आएंगे पर बॉलेट से आएंगे क्यों रखा गया इसलिए रखा गया ऐसा कि जब भी समाज में कोई भी कुरितिया होती है तो उसको जगाने के लिए आदमी लोग सोचते हैं और सोचते सोचते उनका समय बीत जाता है लेकिन हमारे एक जो इसका में हीरो है वो सोचता नहीं है वो करता है वो सोचता है कि हम अक पड़े इसके लिए चाहां को कितना वे समय लगे इसलिए इसका नाम लेट्स जाएंगे पर बुलेट्स जाएंगे रखाएंगे पड़ चैपना मेरा नाम नागेंदर सिंह है मद सुनर पर नुबर पांच में मेरा घवर है हम लोग यहां क्रसर वैपारी है रोड के कॉंट्र इस फिल्म के बारे में थोगा साबता यह फिल्म लेट्स से आएंगे पर बुलेट्स से आएंगे जो दिखे शुटिंग चल रही है इसमें समाजी कुरुतियों के खिलाब आवाज उठाने का आवान हीरो के माध्यम से किया गया है और यह संदेश दिया जा रहा है लोगों को कि आपके साथ कुछ भी गलत हो जो भी समाजी कुरुतियों हो उसके खिलाब आप एक्शन लें आवाज उठाएं और जब आप आवाज उठाएंगे तो समाज देश और यहाज प्रियों हुआ है और यहाज आवाज में उसारें गलत हैं झालत है